बाबा सीधे उठे आज कैलास परवत से भगूती वगूती लगाए भस मुस्म लगाए बाबा सीधे पहुँचगे नंदरानी के महल के पास बाबा खड़े हुए द्वार पर अलग अलग खोल दे पलग देख ले दुनिया की जलक दमड़ो बजाना बाबा ने प्रारंब किया निकल कर दासी आई क्या बाद है बाबा बाबा ने गहां अंदर जो मिया यसोदा है ना उसका जो लाला है उसका दर्सन करना दासी आई तो आधा किलोमेटर दूर से बात कर रही है भगवान भोरेनाथ की जब बारात गई ना तो ऐसा गाउं में लग रहा था जैसे आत्मवादी हमला हुआ हुआ है लड़के भागे जी वो परांग ले लेके रजाई ओड़के पल्ला बंद करके सोगे माई जाना नहीं मर जाओगी देखके दासी दूर से बात करें क्या बात अब लाला को देखना है मैया ने पूछा कि कोन आया बोले कोई बाबा आया है और वो बाबा बड़े बड़े सांफ बिक्छू बागहंबर मुर्दा का भस्म लगाए हुआ है मैया ने जाके कह दो कि जो चहिए आंटा भांटा ले जाओ रुपया पैसा चहिए तो ले जाओ दरसन नहीं मिलेगा दासी ने का माफ करिएगा मैया ने रोक दिया है लाला भी छोटा है आपके इस स्वरूप को देखकर हम लोग डर जा रहे हैं तो अभी साथ दिन का या इसलिए दरसन नहीं मिलेगा बाबा ने सोचा यह क्या हो गया आप क्या करें सभाव सुरूप तो बदल नहीं सकते बाबा बाहर ही खड़े हैं और बाबा के आने का समाचार भगवान को मिल गया देखो जब जब भगवान का अउतार होता है तब तब बाबा आते हैं राम जी का उतार हुआ था तब भी बाबा आये थे और आयुद्या में भी वही दसा हुई थी का घुसुन्डी के साद बाबा भोले ना था एक खड़े हुए उधर फैजाबाद में और धक्का मारके पहुँचा दिया गोंडा तक इधर से मारे उधर उधर से मारे उधर क् जनम सृति गावई जही दिन राम जनम सृति गावई कहां चली आवे ती रख सकर कहां चली आवे आउ रो एक कहां निज चोरी आउ रो एक कहां निज चोरी सुन गिर जा अति द्रिण मति पोरी काग भुसुंड संग हम दो मन जरूप जाने नहीं को काग भुसुंड संग हम दो मन जरूप जाने नहीं को काग भुसुंड संग हम दो मन जरूप जाने नहीं को प्रेमानंत मन मन भूले प्रेमानंत मगन मन खूले वीचरी नफे रही मंगन अमनफूले वीचरी नफे थी नफेर शेय ममन बूले पाबा राम जी के भी जमाने में आए तब भी दर्शन नहीं मिला इसे उधा उधार से उधार उधार से उधार काग भुसुंडवी साथ में थे तो सोचा कि अब क्या करे मेना दर्शन के दो जाएंगे नहीं तो बाबा सरजु के किनारे बैठ गया और जोटसी बन गया जोतिस की बिद्धिया बड़ी अच्छी होती है ट्रेन में जगाना मिल रहा हो और हाथ देखना सुरू कर दो सबसे जादा हाथ दिखाने में यह माताएं आगे हैं महराज हाथ देखना जानते हो जानते हो तो अपने देख लेते हैं बाबा ने कहा चलो जोटसी का काम बढ़िया है दो चार बात बताना है कि पैसा आता है लेकिन रुकता नहीं है और तुम तो किसी की बुराई नहीं करती हो लेकिन तुम्हारे जिए लोग है ना तुम्हारी बुराई जरूर करते हां महराज बिल्कुर ठीक है रहे हैं हमको तो किसी से कोई लेने देना नहीं है लेकिन हमारे पीछे पड़े रहते हैं मोधी तुम ही हो तो यह जोटसी का इसको दिखाना होगा अब बाबा इसका हाथ देखें फिर क्या कहना है एक जगह हम गए तो माता जी ने महाराज कुछ जानते हो जो बताना जानते हो तो बता दो इसको बोले कि विवाह नहीं हो रहा है तो हमने का कि हम बावा है तो यहीं बता सकते हैं कि भगवान कैसे मिलेंगे तो भी जानते हैं है तो शोस्तान करा ने हो जाएगा वह ठीक नहीं है दिन भी आहें के नहीं लूट ले तुम लूट गए कि बाबा का मतलब साधू का मतलब यह है जो भगवत संबंधी चर्चा करें भगवान के बारे में कुछ बताए संत की पहचान और संत की सेवा इसलिए होती है क्योंकि वह भगवान के दूत माने जाते हैं तो उनसे जाके पूछो कि बियाह कब होगा उनका खुदे नहीं हुआ तो आर कहां से कराएंगे कि सब्कारा धुकी बातः नहीं करनी जारे अपने कर्म ऑर अपने भागये पर भरुशा करो कर्म अच्छा करोगये तो अवस्य्यड भोग्त अब कृतं करम-दियां सुभा सुभा होने तो भाग अपने आने आप बदल जाएंगे कोई भाग भाग नहीं बनाता है इसलिए बाबा बनगे द्योटसी और ऐसा हाथ देखना प्रारंबगिया पूरे अयोध्या में चर्चा एक बहुत बड़ा द्योटसी आया है कैसा है बुढधा है बाबा कैसे हैं अरे तब फेर भूध जयाधा जानकार होगे। कि बहुत बड़े जोद्सि हैं इनको हाथ दिखाओ जैसे ही हाथ दिखाया बाबा ने भूध भाविश्यामान ब्रत्मान सभ बतादेए। प्रसंद हुई वो दासी मईया को सिल्या के पास दोड़ करके गई कहा मां एक जोच्सी आया है कि एक काम कर अपने इन चार कुमारों का हाथ दिखा दो और वो दासी मईया से कहती है मां अबध आज आगमी एक आयो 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 पूडो बढ़ो प्रमानित जोगी पूडो बढ़ो प्रमानित जोगी पूडो बढ़ो प्रमानित जोगी संकर नाम सुहायो अबध आज आगमी एक आयो करतलनी रखी कहत सब गुन गना करतलनी रखी कहत सब गुन गना अबध आज आगमी एक आयो अबध आज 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 प्रवेश बरजिक बोले नहीं नहीं आप नहीं जाने दोगे तो हम बता देंगे कि यह बाबा नकली है संक्रजी नेका तो समस्या हो जाएगी है कि हमारे चेला को भी आने दो अरे बोले चेला के क्या का मुहां गुरू जा सकते हैं कि बाबा ने का देखो हमारे आखों से दिखता कम है तो रेखा जो नहीं वो चिलवा देखेगा भागे हम बताएंगे ठीक ले जाओ तो काग भुसुंड के साथ बाबा भोले नाथ अंदर गए और राम जी का फुब्द दिविता से दर्सन किया तो रामा उतार में तो हो या खिश्णा उतार में कैसे हो भगवान ने कहा बाबा आपकी तो कोई लीला चले गए नहीं मुझे ही पिश्करना पड़ेगा और भग बाबा उसकिया सांथ नहीं हो दासीने का मुझे लगता है कि बभवा कोई टोना पड़ रहा है बाहर से जाकर करके दासी ने पुझा क्यों बाबा तोना मार रहे हो तो बोले दर्सम करा दूने तो का रोना बंद नहीं हो अब माने ठीक ले आओ लेकिन दूर से देखना वह बोले दूर से कुछ नहीं होगा अब आब वाबा आये और डड़ते ड़ते कांपते कांफते मैया ने गोविंद को बाबा के लोडह में दे दिया और जैसे ही गोविंद हाब के समाध्य लग गई और गोविंद ने जोना बंद कर लिए कि बाबा एकदम ध्यानश्त हो गए पर निचे कभी नीचे कभी उपर कभी नीचे मैं लगे प्राण निकल गाए तीन चार घंटा के बाद दासी ने हिराया बाबा बाबा जागे बोले कुछ बताओ कि इसांप बिक्चु इसके ऊपर दोड़ रहे हैं हमारा प्राण निकल रहा तुम सो रहे हो मुश्कराते हुए बाबा ने कहा कि छोटे मुटे सांपों से नहीं डरता यह जिस पर सोता है ना हमारे गले में तो बहुत छोटा सांप यह जिस पर सोता है वो से सब्सक्राइब सांप को देखकर दुनिया असांत हो जाती है लेकिन तुम्हारा लाला जब सांप पर सोता है तो सांथ हो जाता है सांता कारम भुजग साइन बहुत बड़े अजगर से बड़ा जो सेस है उस पर जब सोता है तुम्हारा बालत तो सामता कारम भुजग सायनम चोटे मोटे सांबु सडरने वाला नहीं है और कुछ बताओ कहा तुम्हारा बेटा साक्षाद परमात्मा कहने वाले तो भगवान ने का बिलकुल मत बताना अगर मैया जान गई हम भगवान है ना तो ना तो दूद पिलाएगी ना मक्षन खिलाए ना तो प्यार करेगी ना दुलार करेगी डेहरी पर ले जाकर के धर देगी और है चूटा चूटी वहीं भगवान हो एक अगर बत्ती सुवेरे दुपार को या तो संजा को इसे ज्यादा भगवान को क्या मिलता है अपना खाना हो तो आदमी पता नहीं क्या-क्या बनाता भगवान का नाम लेते सांप सूंग जाता है भगवान नेका नहीं अगर मैया जान गई मैं परमात्मा हूं तो ना दूद्ध पिलाएगी ना मक्खन खिलाएगी ना प्रेम करेगी ना स्रिंगार करेगी टेहरिप ले जाके टांग देगी बाबा ने तुरंद का ठीक लगता है कि जैसे आपके बेटे पर भगवान की बहुत बड़ी क्रपा है जैसे ही माता के हाथ से जाते बाबा के हाथ से रोने लगते फिर जाते रोने लगते बाबा क्या कर दियो हो बाबा ने का एक मंद्र बनाओ जब लाला को असनान कराओ तो उसका पानी मेरे मस्तक पर गिरना चाहिए नंद्रानी के उस महल में एक दिव्यर बाबा का मंदर बना जिया गया वबिंद्र को जवस्नान कराया था तो पानी उस पर गिरता और भगवान बिल्कुल सांत होगी दर्सन करके बाबा भोले नात अपने धाम को पधारे आज मिया लाला का बड़ा सुंदर सिंगार करें बढ़िया पीले पीले बस्त्र पहना दिये आखों में काजल लगा दिया मोर पंक पहना दिया और पहना कर पालने में लाला को जुला रही है कि लाला सो जाए मैया जुला रही है लागा को सुला रही है लेकिन भगवान को नीद नहीं आती है क्यों कि भगवान को लोरी सुनने की आदत है पहले की जो माताएं थी वो अपने बच्चों को लोरियां सुनाती थी बड़े बड़े महापुर्सों की कहानियों को सुनाती थी बच्पन में तब बच्चे की बुद्धी राष्ट परक और देश परक बनती थी महाराणा प्रताप से लेकर के सरदार भगत सिंग तक इनकी माताओं का इतना बड़ा सायोग है इनको देश के सपूत बनाने में प्रतेग पुत्र को बनाने में उनकी मा का सबसे बड़ा हाथ होता है क्योंकि मा बच्चे की प्रथम गुरू होती है